हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे oracle के बारे में और oracle के अभी कैंपस रिक्रूटमेंट्स चल रहे हैं, तो I hope हो सकता है आपका भी interview वगैरह आ रहा हो, अगर आपके कैंपस में आइए या ऑफ कैंपस आइए, हो सकता है कि अभी आपके इंटरव्यूज चल रहे हो, अगर नहीं चल रहा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपडेटेड पैटर्न के साथ मैं आपको बताऊंगा कि interview प्रोसेस क्या है oracle की और आप interview के लिए क्या-क्या चीज़ें प्रिपेयर कर सकते हो। और यहाँ पर आपके लिए खुशखबरी भी है, वो भी मैं बताऊँगा खुशखबरी क्या है, वो आगे पता पड़ जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले तो एक आपका रिटन टेस्ट होगा। तो रिटन टेस्ट ये वाला जो प्रोसेस है ना, बेसिकली ये अभी 2023 ग्रेजुएट का ही सिलेक्शन हुआ है oracle में, उन्हीं से मैंने पूछा है एसोसिएट Consultant की पोस्ट पर, तो मैं उस बेसिस पे आपको बता रहा हूँ। तो देखो उनके क्या राउंड्स हुए थे वो मैं आपको क्लियर कर, क्लियर कट बताता हूँ। तो सबसे पहले तो एक रिटन टेस्ट हुआ था। रिटन टेस्ट में दो Coding Questions थे। दो Coding Questions के साथ एक क्वेश्चन था रेस्ट एपीआई से, एक क्वेश्चन था डीबीएमएस से और पांच एमसीक्यू क्वेश्चंस थे, ठीक है। अब ये जो दो Coding Questions थे, इनका जो लेवल था वो लीट कोड मीडियम था। लीट कोड मीडियम लेवल के क्वेश्चन थे, ईजी नहीं थे और हार्ड भी नहीं थे, जिनको आप इजीली कर सकते हो बेसिकली अगर आपको डेटा स्ट्रक्चर्स पे अच्छा ग्रास्प है। दोनों ही क्वेश्चन काफ़ी कॉमन थे, स्टैंडर्ड क्वेश्चंस ही थे, ठीक है। तो ये बात हो गई दो Coding Question की। एक डीबीएमएस का क्वेश्चन था जिसमें आपको बेसिकली एक सेलेक्ट क्वेरी लिखनी थी और उससे आपको डेटा फैच करना था। इसके बाद एक आपका रेस्ट एपीआई का क्वेश्चन था और पांच टेक्निकल एमसीक्यू के क्वेश्चन थे। रेस्ट एपीआई वाले क्वेश्चन का I am not sure कि क्या क्वेश्चन था, और जो पांच, अ, एमसीक्यू थे उसमें कुछ आउटपुट बेस्ड थे, कुछ ओएस से थे और, अ, एक आध नेटवर्किंग से था। तो ऐसे टोटल पांच एमसीक्यू थे, ठीक है। तो ये था फर्स्ट राउंड। इसके बाद जब इस फर्स्ट राउंड में जो आप कट ऑफ की सोच रहे होगे, तो देखो दो Coding Question तो I hope आपको करने ही पड़ेंगे, और अगर एमसीक्यू में अगर आपका थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है तो ज़्यादा इशू नहीं है, तो वो आपका चल जाएगा। लेकिन अगर आप दो क्वेश्चंस दोनों Coding Questions कर लेते हो, आ, अच्छे से सारे टेस्ट के पास करा लेते हो, तो I hope आपके चांसेस बढ़ जाएंगे शॉर्टलिस्ट होने के, ठीक है। तो इसके बाद होता है एक टेक्निकल interview. अब उस बंदे के केस में क्या था कि उसका एक ही टेक्निकल interview हुआ। oracle कभी कभार दो टेक्निकल interview और एक एचआर भी ले लेती है, ठीक है। और काफ़ी सारे केसेस में एक टेक्निकल interview में भी काम हो जाता है, ठीक है। तो टेक्निकल interview में क्या चीज़ें पूछते हैं उनके बारे में आपको बताऊंगा। ये खुशखबरी है। अब देखो जो oracle है उसके साथ खुशखबरी ये है कि इसका पे पैकेज तो अच्छा होता है, लेकिन जो डेटा स्ट्रक्चर्स के क्वेश्चंस हैं जो जनरली टेक्निकल interview में पूछे जाते हैं वो थोड़े कम लेवल के पूछती है, मतलब ज़्यादा हाई लेवल के क्वेश्चंस नहीं होंगे। लीट कोड के स्टैंडर्ड ईजी मीडियम क्वेश्चंस ही होते हैं। और, अ, मतलब जो अदर कंपनीज है अगर मैं कंपेयर करूँ अमेजॉन माइक्रोसॉफ्ट से, तो उससे लेवल कम होता है इसके interview का, ठीक है। डेटा स्ट्रक्चर्स के जो क्वेश्चन है काफ़ी ईजी आते हैं। जैसे कि मेरे फ्रेंड से पूछा गया कि, उम, print the middle element of the link list. I hope थोड़ा ईजी ही क्वेश्चन है, I hope अगर इस पे पैकेज के हिसाब की हम कंपनी देखें तो। और जो दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था वो, अ, आपकी स्टॉक स्पैन प्रॉब्लम से थोड़ा सा रिलेटेड था, तो उसी प्रकार का कुछ क्वेश्चन था। तो I hope standard he question है, ज़्यादा कुछ टफ नहीं है।
तो इसके बारे में डिस्कस करता हूँ। तो देखो क्या पूछा गया इस interview में, उसके मैं डिस्कस करता हूँ। तो बेसिकली तीन ईजी मीडियम लेवल के क्वेश्चंस पूछे गए, Coding questions तीन ईजी मीडियम लेवल के, जैसे कि प्रिंट कराओ लिंक लिस्ट का मिडिल एलिमेंट, इसका केवल फंक्शन लिखना था, तो ये काफ़ी ईजी था, ये दस मिनट का क्वेश्चन था, ये हो गया। इसके बाद एक स्टॉक स्पैन टाइप की एक प्रॉब्लम थी, उसका कुछ करवाया गया क्वेश्चन। फिर उसके बाद एक वन डी पी का क्वेश्चन था, वन डी डी पी का क्वेश्चन। वन डी डी पी मतलब आपका वन डी डी पी आप समझ ही गए होंगे, उसमें आपने क्वेश्चन किया होगा जंप गेम इस प्रकार का कि आपको जंप्स वगैरह लगानी है, तो उस प्रकार का एक क्वेश्चन था। तो तीन क्वेश्चन ईजी ईजी थे जो लगभग 45 टू 50 मिनट्स में करने थे। आई होप हो जाएगा क्योंकि 10 minute I think first question लेगा। सेकंड क्वेश्चन भी कुछ ज़्यादा खास है नहीं, ये भी आपका 10-15 मिनट का क्वेश्चन है और ये डीपी वाला क्वेश्चन भी ज़्यादा कुछ खास था ही नहीं। तो ईजी ईजी क्वेश्चन थे, बेसिकली वो चेक करना चाहते थे कि डेटा स्ट्रक्चर्स ने पूरा कवर किया हुआ है, इसको आता है कि नहीं आता, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा प्रोजेक्ट डिस्कशन, प्रोजेक्ट के बारे में पूछा गया कि प्रोजेक्ट को एक्सप्लेन कर दो कि प्रोजेक्ट में क्या क्या किया था। डी बी एम एस से एक क्वेरी लिखाई गई और उसके बाद interview में टेक स्टैक पूछा गया कि किस किस टेक स्टैक पे आपने काम किया है, और interview का दी एंड हो गया, ठीक है। इतना ही interview था। अब ये तो इस बंदे का interview था, लेकिन oracle और क्या चीज़ें पूछती है, तो oracle कभी कभार आपसे क्विज पूछ लेती है इंटरव्यूज़ में, तो क्विज आपको प्रिपेयर करना है। डेटा स्ट्रक्चर्स ऑब्वियसली आपको प्रिपेयर करके जाना है। दो से तीन Coding questions आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। आपके प्रोजेक्ट को बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है, डी बी एम एस को प्रिपेयर करके जाना है, थोड़ा बहुत ओ एस पढ़ना है और खासकर डी बी एम एस को थोड़ा गहराई से पढ़ना है क्योंकि डी बी एम एस पे थोड़ा ज़्यादा फोकस कर देती है, ठीक है। और जनरल आपके सी एस सब्जेक्ट के थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए और आपका काम हो जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछते हैं, नॉर्मल डिस्कशन बस इतना ही होता है। और अगर आपका दूसरा टेक्निकल interview भी हुआ तो बेसिकली अगर एक टेक्निकल interview हुआ तो वन आवर तक लास्ट करेगा, one hour one hour fifteen minutes इतना हो सकता है पहुँच जाए। अगर दो interview हुए तो forty five forty five minutes के भी हो सकते हैं दो इंटरव्यूज़, जिसमें आपसे सिलेबस यही है, इसी के अराउंड चीज़ें पूछी जाएंगी। उसके बाद एक एच आर interview होता है और एच आर interview में क्वेश्चंस एच आर के होते हैं, जिसको प्रिपेयर करना है तो आप Description में लिंक होगी जिसको अटैच, उसको जाके आप देख सकते हो। उसमें सारे क्वेश्चन अटैच हैं, how to prepare for H R interview, F A Q, ऐसा कुछ आपको मिलेगा Description में, जिसमें सारे क्वेश्चन पे आंसर अटैच है। सो आई होप आपको प्रोसेस पूरी समझ में आ गई होगी, अपडेटेड interview आपको समझ में आ गया होगा और एक भी चीज़ मैंने मिस नहीं करी है। तो आई होप आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी, तो लाइक कर देना और किसी और कंपनी पे इस प्रकार की वीडियो चाहिए तो कमेंट बता देना। Thank you so much.